तो गाइस यार सुबह हो चुकी है और लॉस सेंटोस का मौसम बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो रखा है। पर आज सुबह सुबह मुझे काम है क्योंकि मैं अपनी कार को सर्विस देने के लिए देके आया हूँ। मेरी कार बहुत ही ज़्यादा खराब हो गई है तो मैं उसको सर्विस दे के आया था कल तो अभी मुझे उसको लेने जाना है। चलो यार फटाफट से चलते अपनी कार देखते कैसी हो चुकी है। मैंने बोला था अपनी कार को पूरा का पूरा अपग्रेड करने के लिए, देखते उन्होंने क्या किया होगा।
अबे रुक जा काले लड़के, तुझे शर्म नहीं आती?
अरे अंकल क्या हो गया?
मेरी बीवी को छेड़ता है, मैं तुझे नहीं छेड़ूँगा।
अरे अंकल आप हो कौन? कौन सी बीवी मेरे किसी को नहीं छेड़ा?
मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा, मेरी बीवी को छेड़ता है, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा। ये ले, ये ले।
अरे अंकल आप हो कौन, मुझे क्यों मार रहे हो?
रोज रोज मेरी बीवी को देख के सीटियाँ मारता है। ये ले, ये ले, ये ले। अगली बार से ऐसा कुछ किया याद रखना, मैं बहुत सारे गुंडों को जानता हूँ, वो सब तुझे मार देंगे। अगली बार ऐसा कुछ मत करना।
<coughs> अबे इतना कोई मारता है क्या? ये पता नहीं कौन था, मुझे पता नहीं इसने क्या समझ लिया और ये बोल रहा था मैं इसकी बीवी को छेड़ता हूँ। अरे उसको कोई बताओ, लॉस सेंटोस में मैं सिर्फ़ अकेला काला नहीं हूँ, और भी लॉस सेंटोस में काले लोग रहते हैं। बस काला समझ के उसने मुझे इतना मारा, इतना मारा कि क्या बताऊं, मेरी हालत तो उसने खराब कर दी। मैं अभी अपनी गाड़ी लेने जा रहा था शांति से, उसने मुझे इतना मारा कि मुझे अपने कपड़े चेंज करने पड़ेंगे। चलो फटाफट से कपड़े चेंज कर लेते हैं क्योंकि अपनी हालत बहुत ही ज़्यादा खराब हो चुकी है। तो अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर कपड़े चेंज कर लिए हैं और मुझे नहीं लगता मैं अपनी गाड़ी लेने अभी जा पाऊँगा, मुझे घर पर ही रहना पड़ेगा। अगर ऐसा ही चलता रहा कि लोग मुझे काला समझ समझ के मारते रहेंगे तो किसी दिन तो मैं मर ही जाऊँगा। चलो कुछ नहीं कर सकते, बैठ के घर पर टीवी देखनी पड़ेगी। देखते हैं क्या चल रहा है लॉस सेंटोस में।
ब्रेकिंग न्यूज़, लॉस सेंटोस में छाया एक और खतरा। लॉस सेंटोस पर अटैक हो चुका है खतरनाक हल्क का। ये हल्क बहुत खतरनाक है, पूरे लॉस सेंटोस को ये बना रहे अपने जैसा हल्क, और इनका बॉस तो बहुत खतरनाक है।
मैं पूरे लॉस सैंटोस को हल्क में कन्वर्ट करना चाहता हूँ।
सारे के सारे लॉस सेंटोस के लोग मरते जा रहे हैं और कन्वर्ट हो रहे हैं इन खतरनाक हल्क ज़ॉम्बीज में। तो अगर आप अभी तक ज़िंदा हैं तो खुशी मनाइए, नाचिए, गाइए, क्योंकि थोड़ी देर में आप भी हल्क बनने वाले हैं।
हम किसी को नहीं छोड़ेंगे।
अरे काइजर, अभी अभी मैंने न्यूज़ पर देखा कि लॉस सेंटोस में बहुत ही खतरनाक खतरनाक हल्क का अटैक हो चुका है। ऐसे हल्क तो मैंने आज तक कभी नहीं देखे। ये लोग तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रहे हैं। पर मुझे इन हल्क से डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा घर पहाड़ों के ऊपर बना हुआ है और वो हल्क शहर के अंदर आए हैं, तो यहाँ पर कोई भी हल्क नहीं आ सकता, तो मुझे डरने की ज़रूरत नहीं है। और गाइजर आपको तो पता ही है मेरे पास ड्राइंग मैजिक बोर्ड है, तो मैंने सोचा है आज ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर मैं अपने आप को गोरा करने वाला हूँ, क्योंकि पता नहीं कितनी बार मैं पिट चुका हूँ, क्योंकि मैं बहुत ही ज्यादा काला हूँ। तो मैं अपने ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर आज अपने आप को गोरा करूंगा। एक सेकेंड, मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड कहाँ है? मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड, अरे इधर ही तो रखता था मैं, कहाँ गया? कहाँ? अरे बुरा बुरा, अरे काइजर, मैंने सोचा मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड को उठा के ले गया, पर ये तो इधर ही पड़ा है। तो काइजर फटाफट से ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर चलते हैं और अपने आप को गोरा बनाते हैं, क्योंकि मैं इतना काला हूं कि कोई भी मुझे आके भीख दे जाता है या फिर मारने लग जाता है। पर आज के बाद ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि मैं आज गोरा होने वाला हूं। चलो फटाफट से शुरू करते हैं। तो गाइजर अभी मैं मैजिक बोर्ड पर अपने आ चुके और मैं अपने आप को इस पर बनाने वाला हूं और फिर मैं अपने आप को गोरा भी कर दूंगा। तो फटाफट से बनाते हैं। आपको तो पता ही मेरी ड्राइंग कितनी ज्यादा खतरनाक है, तो बहुत ही जल्दी जल्दी बनाने वाले हैं। मुंह बन गया, अब बनाएंगे गर्दन, उसके बाद बनाएंगे हमारे हाथ। यहाँ पर फटाफट से लेके जाते हैं। बहुत ही ज्यादा गोरा गोरा franklin बनाने वाला हूँ। आपने आज तक कभी इतना गोरा इंसान देखा नहीं होगा। सब लोग मुझे काला बोल बोल के बहुत ही ज्यादा मारते हैं। आज के बाद मुझे कोई भी नहीं मारने वाला। तो फटाफट से बनाते हैं, यहाँ पर लेके जाते हैं और आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर शॉर्ट्स पहन रखे, तो यहाँ पर शॉर्ट्स भी बनाने पड़ेंगे और इसकी अंगुलियां भी बना देते हैं। मुझे तो लग रहा है ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक बनने वाला है। यहाँ पर मेरे शॉर्ट्स है, यहाँ पर मेरी बनियान है, आप देख सकते हो। अभी मैं हूँ इस कलर का, मेरे बाल है ब्लैक कलर के, मैं पूरा का पूरा ब्राउन हूँ। तो अब देखते हैं हम कौन से कलर का होना चाहते हैं। क्या हम रेड कलर का होना चाहते हैं? नहीं नहीं नहीं, ये अच्छा नहीं लगेगा। ब्लू कलर का ये थोड़ा अच्छा लग रहा है।
<laughs> ये देखो, ये कौन है? मेरी बात सुनो।
अरे दो मिनट रुको, मैं कुछ काम कर रहा हूँ।
मेरी बात सुन, पीछे देख।
अरे रुक जाओ, मैं कुछ काम कर रहा हूँ ना, मैं अपने आप को गोरा कर रहा हूँ।
ये ऐसे नहीं मानेगा।
ए, ये कौन है? ये कौन है? अरे ये तो वही हल्क है।
<laughs> मैं वही हल्क हूँ, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
अरे ये इधर कहाँ से आ गया? अरे मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो।
मुझे तुम्हारा मैजिक बोर्ड चाहिए। Bye bye. चलो मेरे दोस्तों, हमें मैजिक बोर्ड मिल गया।
अरे ये क्या, वो हल्क ज़ॉम्बी का बच्चा तो मेरा मैजिक बोर्ड लेके भाग गया। मुझे उसको पकड़ना पड़ेगा। रुक जा हल्क ज़ॉम्बी, मुझे मेरा मैजिक बोर्ड चाहिए।
<laughs> तुम मुझे कभी नहीं पकड़ पाओगे, तुम मुझे कभी नहीं पकड़ पाओगे।
रुक जा हल्क के बच्चे, मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला।
<laughs> तुम मुझे नहीं पकड़ सकते।
मेरा मैजिक बोर्ड वापस कर, मेरा मैजिक बोर्ड वापस कर। अरे ये क्या, ये तो उड़ गया। अरे काइजर, वो हल्क का बच्चा तो मेरा मैजिक बोर्ड लेके उड़ गया। मुझे उसको ढूंढना पड़ेगा, उसको कैसे भी करके पकड़ना पड़ेगा। मेरे पास एक ही चीज थी जो कि मुझे इन खतरनाक हल्क से बचा सकती थी, इसलिए मुझे कोई टेंशन नहीं थी। पर अब तो वो मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड ही लेके भाग गया। कहाँ गया वो? तो काइजर, अभी उस हल्क को ढूंढते ढूंढते मैं पता नहीं कहाँ पर आ चुका हूँ। अभी भी मुझे नहीं मिल रहा। मुझे लगता है मेरा मैजिक बोर्ड चला गया। अब मैं क्या करूं?
ये देखो एक और इंसान, इसको पकड़ के भी ज़ॉम्बी हल्क बना दो, पकड़ो इसको।
अरे ये लोग तो मुझे ही पकड़ने आ रहे हैं, भागो। मुझे इनके जैसा मुझे इनके जैसा ज़ॉम्बी हल्क नहीं बनना। जल्दी भागो जल्दी भागो। अरे ये तो बहुत ही तेज भाग रहे हैं, जल्दी निकलो यहाँ से। अरे काइजर ये लोग तो सही में बहुत ही खतरनाक हैं, मुझे इनको चकमा देना पड़ेगा। ये मेरे पीछे ही आते जा रहे हैं अभी भी। क्या करूँ क्या करूँ, मुझे कहीं ना कहीं तो निकलना पड़ेगा। इन घरों के ऊपर से कूद कूद के जाना पड़ेगा। जल्दी चलो जल्दी चलो, यहाँ से निकलते फटाफट से। अगर इन्होंने मुझे पकड़ लिया तो ये मुझे भी इनके जैसा हल्क बना देंगे और मुझे इनके जैसा ज़ॉम्बी हल्क नहीं बनना। मुझे यहाँ से निकलना पड़ेगा, जल्दी से निकलते हैं, कोई भी मेरे पीछे नहीं आ रहा। उससे पहले कि मुझे ढूंढे मैं यहाँ से गायब हो जाता हूँ। जल्दी जल्दी निकलते हैं यहाँ से। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो मैं कैसे भी करके बचते बचाते यहाँ पर आ चुका हूँ और वो हल्क भी मुझे देख नहीं पा रहे। ये क्या ऑटो? अरे ऑटो वाले भैया मेरे घर छोड़ दो, मुझे मेरे घर छोड़ दो।
अरे भैया आपके घर पर वो खतरनाक से हल्क तो नहीं है ना?
नहीं नहीं मेरे घर पर वो हल्क नहीं है, मुझे प्लीज मेरे घर छोड़ दो।
तो आ जाओ फिर, मैं आपको आपके घर छोड़ दूँगा।
तो गाइस यार अभी मैं ऑटो में बैठ चुका हूँ और अभी अंकल मुझे घर लेके जाने वाले हैं।
अरे भैया आपको तो पता ही होगा पूरे लॉस सैंटोस में खतरनाक खतरनाक हल्क फैल चुके हैं।
अरे हाँ भैया मुझे पता है पूरे लॉस सैंटोस में हल्क फैल चुके हैं, आप कैसे बच गए?
अरे भैया मेरे पास ही खतरनाक सा ऑटो है ना, इसने मुझे बचा के रखा है। कोई भी ज़ॉम्बी हल्क मुझे पकड़ ही नहीं पाता। ये क्या, इस रोड पर तो बहुत सारे ज़ॉम्बी हल्क हैं। अरे तुमने बोला था तुम्हारे घर पर नहीं है।
अरे मुझे तो ना पता था इतने सारे आ जाएंगे, एक दो तो थे ही ना।
अरे तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला, ये हमें पकड़ सकते हैं, मुझे जल्दी से भगाना पड़ेगा। तुम्हारी तो हल्क, हट जाओ।
बहुत बढ़िया ऑटो वाले भैया, सबको मार दो, किसी भी हल्क को मत छोड़ना। जल्दी जल्दी मुझे मेरे घर ले चलो, मुझे तो बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है। तो गाइस यार ऑटो वाले भैया ने सारे हल्कों को उड़ा दिया और हम अपने घर पर पहुंचने वाले हैं। Thank you auto वाले भैया, आपने मुझे बचा लिया।
अरे भैया कोई बात नहीं, अब घर से बाहर मत निकलना वरना वो ज़ॉम्बी आपको पकड़ के ले जाएंगे।
हाँ अब मैं घर से बाहर बिल्कुल ही निकलने वाला। तो गाइस सर कैसे भी करके मैं वापस से अपने घर पर आ चुका हूँ, मुझे तो बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है।
A few moments later.
तो गाइस यार अभी मुझे अपने घर पर भी छुप छुप कर घूमना पड़ रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो मेरे घर के चारों तरफ वो खतरनाक से ज़ॉम्बी हल्क घूम रहे हैं। सामने देखो ज़ॉम्बी हल्क, इस तरफ भी ज़ॉम्बी हल्क, इधर भी ज़ॉम्बी हल्क, पूरे घर की चारों तरफ ज़ॉम्बी हल्क ने मुझे घेर लिया है। मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। मेरे पास ड्राइंग मैजिक बोर्ड तो नहीं रहा, पर मैं एक खतरनाक से बाबा को जानता हूँ जो कि मेरी मदद कर सकते हैं इन सारे ज़ॉम्बी हल्क को लॉस सैंटोस से बाहर निकालने में। तो मैं अभी उनको ही फोन करने वाला हूँ, फटाफट से उनको फोन करते हैं। हेलो बाबा, मेरी मदद करो।
मेरे बच्चे franklin, मुझे पता है तुमने मुझे क्यों फोन किया है। पूरे लॉस सेंटोस की हालत बहुत खराब है।
हाँ बाबा, पूरे लॉस सैंटोस की हालत बहुत खराब है और मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड भी जा चुका है।
क्या तुम्हारा ड्राइंग मैजिक बोर्ड भी चला गया। मैंने सोचा था हम तुम्हारे ड्राइंग मैजिक बोर्ड की मदद से पूरे लॉस सेंटोस को ठीक कर देंगे।
मैंने भी सोचा तो वही था, पर मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड चला गया। वो ज़ॉम्बीज मेरा ड्राइंग मैजिक बोर्ड उठा के ले गए।
ये तो बहुत ही अफसोस की बात है। अब हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, वरना पूरा लॉस सेंटोस हल्क में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर कोई भी इंसान नहीं बचेगा।
अरे बाबा ऐसा नहीं हो सकता, कुछ तो करो।
बच्चे, हमें तुम्हारा मैजिक बोर्ड वापस से बनाना पड़ेगा।
क्या वापस बनाना पड़ेगा?
हाँ बच्चे, मैजिक बोर्ड कैसे भी करके वापस बनाना पड़ेगा, वरना पूरा लॉस सेंटोस खतरे में आ जाएगा।
अरे पर वो कैसे बनाएंगे?
बच्चे तुम मेरे पास आ जाओ, फिर तुम्हें बताऊंगा।
अरे बाबा मैं आपके पास नहीं आ सकता, मेरे घर को चारों तरफ से उन खतरनाक हल्क ने घेर लिया है, इसलिए मैं आपके पास नहीं आ सकता।
अरे बच्चे तुम यहाँ पर नहीं आओगे तो हम ड्राइंग मैजिक बोर्ड कैसे बनाएंगे? अच्छा मेरी बात सुनो, तुम्हारे मोबाइल स्क्रीन पर एक एंटर का बटन आ रहा होगा, उसको दबा दो। अगर तुमने उसको दबाया तो तुम मेरे पास आ जाओगे।
क्या मैं सीधा आपके पास आ जाऊंगा? ठीक है, मैं फटाफट से इस बटन को दबा देता हूं। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो मेरी मोबाइल स्क्रीन पर यहाँ पर एंटर का बटन आ रहा है, हमें बस इसको दबाना है ताकि हम सीधा बाबा के पास पहुंचे। थ्री टू वन।
आओ franklin आओ, तुम्हारा स्वागत है।
अरे ये तो सही में काम कर गया। अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, पर आप पानी के ऊपर उड़ कैसे रहे हो? मैं वहां पर कैसे आऊंगा?
रुक जाओ, मैं तुम्हारे लिए ब्रिज बनाता हूँ। ओम ब्रीम गोल्ड क्रीम, बन गया तुम्हारा ब्रिज, आ जाओ।
क्या ब्रिज बन गया? अरे ये क्या, मैं भी पानी के ऊपर चल पा रहा हूँ, ये तो बहुत ही खतरनाक है।
franklin अब मेरी बात सुनो, तुम्हारा मैजिक बोर्ड तो चला गया, इसलिए हमें नया मैजिक बोर्ड बनाना पड़ेगा।
नया मैजिक बोर्ड कैसे बनेगा? हमको और कोई रास्ता ढूंढना पड़ेगा।
और कोई रास्ता नहीं है, इन खतरनाक हल्क को और कोई नहीं हरा सकता, सिर्फ तुम्हारा मैजिक बोर्ड ही हरा सकता है।
अरे पर इतनी जल्दी मैजिक बोर्ड आएगा कहां से? वो वाला मैजिक बोर्ड मुझे टूटते तारे में से मिला था, अब क्या तारा तोड़ोगे आप?
सही कहा तुमने franklin, हम तारा तोड़ने वाले हैं।
क्या तारा तोड़ेंगे? कैसे?
franklin उसके लिए तुम्हें दो काम करने पड़ेंगे। सबसे पहला काम, उन सारे के सारे हल्क में से एक ज़ॉम्बी को तुम पकड़ के लाओगे।
क्या मैं?
हाँ तुम। उस हल्क ज़ॉम्बी की पावर की मदद से हम एक खतरनाक सी एनर्जी बनाएंगे। उसके बाद हमें चाहिए होगा एनर्जी कन्वर्टर, वो भी तुम्हें लाना पड़ेगा।
और वो कहां से मिलेगा?
वो बाद में बताऊंगा, सबसे पहले हल्क ज़ॉम्बी को पकड़ के लेके आओ, जाओ जल्दी से।
अब यार बाबा ने हमें बोला है तो करना तो पड़ेगा ही। अगर हमें लॉस सेंटोस को बचाना है तो उसके लिए चाहिए हमें मैजिक बोर्ड, और अगर मैजिक बोर्ड चाहिए तो उसके लिए चाहिए होंगे वो खतरनाक से हल्क। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं और उन हल्क को पकड़ के लेके आते हैं। उस हल्क को मैं लेके कैसा आऊंगा मुझे नहीं पता, पर कैसे भी करके एक हल्क हमें चाहिए। तो गाइस सर अभी मैंने एक खतरनाक सा प्लान बना लिया है और उस प्लान के लिए चाहिए मुझे बहुत सारे बर्गर। अंकल फटाफट से पचास बर्गर पैक कर दो।
अरे क्या पचास बर्गर एक साथ?
हाँ हाँ पचास बर्गर। मैं थोड़ी देर वेट कर लेता हूँ। तो गाइस अंकल जब तक हमारे लिए बर्गर बना रहे हैं, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। और जिसको जिसको बर्गर खाना पसंद है वो लिखो बर्गर, और जिसको पिज्जा खाना पसंद है वो लिखो पिज्जा, या फिर और कुछ पसंद है तो वो भी आप लिख सकते हो। जल्दी से बर्गर बन जाएंगे, फिर हम चलेंगे उन हल्कों को पकड़ने। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पर आ चुका हूँ और यहाँ पर ये कितने सारे ज़ॉम्बीज है हल्क वाले, इन्होंने पूरी बिल्डिंग को घेर रखा है। तो गाइस यार मेरे पास आइडिया बहुत ही खतरनाक वाला, हमारे बर्गर बिल्कुल रेडी है। मैं इसके ऊपर चढ़ तो गया, उतरूंगा कैसे? मैं ये एसीओ के ऊपर चढ़ चढ़ के, मैं ये एसी के डक्ट से चढ़ चढ़ के इधर ऊपर तो आ गया, पर नीचे कैसे जाऊंगा? <laughs> मैं ऐसे स्टंट क्यों करता हूँ? चलो अब हम नीचे आ चुके हैं, अब अपना फटाफट से बर्गर ट्रैप बिछाते हैं। तो गाइस यार अभी आप देख सकते हो हमारा बर्गर ट्रैप यहाँ पर लग चुका है। सारे के सारे बर्गर्स मैंने यहाँ पर लगा दिए, वो भी उस ज़ॉम्बी तक। तो इस ज़ॉम्बी के ऊपर मैं फेंकने वाला हूँ ये स्नोबॉल, और ये जैसे इधर मुड़ेगा मैं पीछे भाग के जाके छुपने वाला हूँ। चलो शुरू करते हैं, इसको फटाफट से मारते हैं। ये ले, उसको मैंने स्नोबॉल मार दी। जल्दी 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 इस डस्टबिन के पीछे छुप जाते हैं, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा।
किसने मारा मुझे? कौन है बदतमीज, मुझे पत्थर मार रहा है? ये क्या, यहाँ पर तो बहुत सारे बर्गर है। वाह बर्गर बर्गर, इतने सारे बर्गर, ये सारे बर्गर तो मैं खा जाऊंगा। वाह बर्गर।
तो मुझे लगता है हमारा प्लान यहाँ पर काम कर चुका है। इसको मारते हैं, ये ले ये ले, इसको मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। तो काइजर अभी आप देख सकते हो इस ज़ॉम्बी हल्क को मैंने पकड़ लिया है। इसको मैं मारता जाऊंगा, जब तक ये हिलना बंद नहीं करेगा तब तक मैं इसको मारता रहूंगा। फिर इसको लेके जाएंगे सीधा बाबा के पास। ये ले। तो काइजर अभी हम बिल्कुल तैयार है इस ज़ॉम्बी हल्क को लेके जाने के लिए। मैंने ये खतरनाक सी ट्रक ले ली है और इससे हम रगड़ते रगड़ते इसको लेके जाने वाले हैं। Let's go, हमारे साथ ये चलने लग गया है। इसको फटाफट से लेके चलते हैं बाबा के पास, और उसके बाद हमें चाहिए एनर्जी जनरेटर जो कि एक टूटता तारा बनाने वाला है। चलो फटाफट से चलते हैं।
बहुत बढ़िया franklin, तुमने अपना पहला काम तो कर दिया, इस हल्क को ला दिया। अब बारी तुम्हारे अगले काम की।
अरे वो इलेक्ट्रिक जनरेटर मिलेगा कहां से? बताओ कहां से चोरी करना है?
वो इलेक्ट्रिक जनरेटर तुम चोरी नहीं कर सकते, वो इलेक्ट्रिक जनरेटर तुम एक चैलेंज में जीत सकते हो।
क्या अब एक चैलेंज भी करना पड़ेगा?
अगर पूरे लॉस सैंटोस को बचाना है तो करना तो पड़ेगा। क्या तुम तैयार हो?
अब मना भी नहीं कर सकते। ठीक है मैं बिल्कुल तैयार हूं।
तो चलो फिर चलते तुम्हारे चैलेंज पर। तो बच्चे क्या तुम तैयार हो लॉस सैंटोस को बचाने के लिए?
तैयार तो मैं नहीं हूँ, मुझे बहुत ही डर लग रहा है, पर बचाना तो पड़ेगा। बताओ मुझे क्या करना है।
तो बच्चे ये तुम्हारा खतरनाक सा चैलेंज होने वाला है। अपनी गाड़ी को लेके तुम्हें जाना है, इस पूरे रैंप चैलेंज को कंप्लीट करना होगा। पहले अपनी बाइक को खुदाओ और इन सारे ऑब्स्टेकल से बचते बचाते इस कांच के ब्रिज से चल के जाना है। और यहाँ पर तीन तीन गेट है, सिर्फ एक ही गेट है जो कि सही डायरेक्शन में जाएगा। अगर तुमने उसको क्रॉस कर लिया तो इन सारी बॉल से जाते जाते इस खतरनाक से ऑब्स्टिकल को क्रॉस करते करते बाइक चेंज करके तुम्हें अपनी बाइक को खुदाना है और इसके अंदर जाना है। फिर तुम लैंड होने वाले हो इधर, फिर सीढ़ियों से चढ़ के जाना है और वो मशीन मिलने वाली है। और इस मशीन से हम जनरेट करेंगे टूटे हुए स्टार जो कि बनाएगी ड्राइंग मैजिक बोर्ड। क्या तुम तैयार हो?
मैं बिल्कुल तैयार हूँ। तो गाइजर हमें चाहिए वो खतरनाक सी मशीन जो कि बनाएगी टूटते हुए स्टार। और गाइजर ये चैलेंजर सही में बहुत ही ज्यादा हार्ड होने वाला है, पर करना तो पड़ेगा। तो सबसे पहला ऑब्स्टेकल है ये खतरनाक सा रोड जो कि हर जगह से टूटा हुआ है, तो हमको अपनी बाइक को कंट्रोल करना पड़ेगा आराम से आराम से आराम से। और अब बारी इस ग्लास ब्रिज पर जाने की, क्या ये हमारा वेट संभाल पाएगा? आओ देखते हैं। ओह आराम से आराम से, ये कांच का ब्रिज तो बहुत ही खतरनाक है। ओए वो देखो, वो कांच का ब्रिज पीछे टूट गया, ये तो बहुत ही खतरनाक था, बीच में से टूट गया, पर हम यहाँ पर बच के आ चुके हैं। चलो यार फटाफट से यहाँ पे चलते हैं। और यहाँ पर तीन तीन गेट जा रहे, तो मुझे सही गेट पर जाना पड़ेगा, वरना मैं सीधा जाऊंगा पानी में। और आप देख सकते हो अभी मैं यहाँ पे कहीं तो निकल चुका हूँ। यहाँ से अपनी गाड़ी को फुल स्पीड में कुदाना पड़ेगा। Let's go. और हम लैंड होने वाले हैं खतरनाक बॉल्स के ऊपर से। आराम से आराम से। अरे ये थोड़ी देर में बंद होने वाला है, ये बंद होने वाला है, बच गया, ये बस बंद होने वाला था और अभी हम यहाँ पर बच चुके हैं। चलो यहाँ पे उतर जाते हैं क्योंकि हमें यहाँ से पैदल जाना है। Let's go. और ये गाइजर पीछे वाला सही में बहुत ही ज्यादा हार्ड था, पर हमने उसको क्रॉस कर लिया है। ये देखो यार कैसे बंद चालू बंद चालू हो रहा है। अरे मैं वापस नीचे नहीं जाना मुझे। और यहाँ पर अपन को बाइक चेंज करनी है, फटाफट से बाइक चेंज करते हैं। और यहाँ से खतरनाक सा जंप करके उस कंटेनर के बीच में मुझे जाना पड़ेगा। Let's go, फटाफट से जंप करते हैं। और क्या हम जा पाएंगे इसके अंदर? ओ, ओ, ये कहाँ गया मैं? हमको कंटेनर के बीच में से जाने के लिए बोला था, पर लगता है मैंने कुछ और ही कर डाला। ओ भाई साहब क्या ही लैंडिंग करी। मैंने सोचा सीधा पानी के अंदर जाने वाला, पर हमने बढ़िया सी लैंडिंग यहाँ पर कर ली है। Let's go, फटाफट से अपनी बाइक को लेकर चलते हैं। और लगता है हम यहाँ से बाइक लेके नहीं जा सकते। और गाइस ये आखिरी सीढ़ियां, इसके बाद हमें मिलने वाली वो टूटे हुए स्टार कैच करने वाली मशीन। आ रहा हूं मैं। तो गाइस सामने आ चुकी है फिनिशिंग लाइन और वो मशीन भी। Thank you दीदी। यहाँ पर देख सकते हो कितनी सारी दीदी हमारे लिए डांस कर रही है। इनको फटाफट से मारते हैं और हमने फिनिशिंग लाइन क्रॉस कर ली और ये खतरनाक सी मशीन हमें मिल चुकी है।
बहुत बढ़िया franklin, तुमने आखिरकार ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया। अब हमें वो खतरनाक सा हल्क मिल चुका है और ये मशीन भी फटाफट से टूटता स्टार पैदा करते हैं। क्या तुम तैयार हो franklin?
मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, चलो शुरू करते हैं।
और ये मशीन चालू हो चुकी है।
और एक गाइस आप देख सकते हो ऊपर सिर्फ तारे ही तारे दिख रहे हैं। थोड़ी देर में यहाँ पर टूटता तारा आने वाला है।
हम तैयार हैं, थ्री टू वन।
और हमारा प्लान काम कर गया, टूटता तारा आ गया।
और गाइस आप देख सकते हो टूटता तारा यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पर तो दो दो तारे आ गए।
इसका मतलब तुम्हारा मैजिक बोर्ड तो बहुत खतरनाक बनेगा। अब फटाफट से उस हल्क को भी इसके अंदर डाल दो।
अच्छा ठीक है, तो गाइस अभी हल्क इसके अंदर जा चुका है और टूटता तारा भी। बाबा जी हम बिल्कुल तैयार हैं, शुरू करो।
ठीक है franklin, शुरू करते हैं इस एक्सपेरिमेंट को और बनाते हैं तुम्हारा खतरनाक सा ड्राइंग मैजिक बोर्ड।
और गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर काम चालू हो चुका है और ये देखो इनमें से भी स्टार निकल रहे हैं। मुझे लगता है ये तो बहुत ही खतरनाक होने वाला है, स्टार धुआं सब निकल रहा है। हमारा ड्राइंग मैजिक बोर्ड बनने वाला है।
franklin हमारा काम हो गया।
अरे गाइस आप देख सकते हो हमारा एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल रहा और हमारा खतरनाक सा ड्राइंग मैजिक बोर्ड यहाँ पर बन चुका है।
franklin ड्राइंग मैजिक बोर्ड बन गया। अब इस पर कुछ ऐसा बनाओ जिससे तुम उन सारे हल्क और उनके बॉस को खत्म कर सको।
ओके सर, आप टेंशन मत लो, मैं कुछ ऐसा बनाने वाला हूं जिससे उन हल्क के बॉस को कोई नहीं बचा पाएगा। चलो शुरू करते हैं। तो गाइस फाइनली हमारा मैजिक बोर्ड बन गया है और ये मैजिक बोर्ड काम भी कर रहा है। अभी आप देख सकते हो हम इस पर बनाने वाले हैं एक ऐसी खतरनाक चीज जो कि उन सारे के सारे हल्क्स को खत्म करने वाली है। और जैसे लोहे को लोहा काटता है वैसे इन हल्क्स को हल्क काटने वाला है। तो चलो यार फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं शुरुआत करने वाला हूं हल्क के मुंह से। तो हम बनाने वाले हैं खतरनाक सा हल्क। उसके लिए हमें सबसे पहले फेस बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले बनाने वाले हैं हम हल्क का फेस। तो आप देख सकते हो अभी यहाँ पे फेस शुरू करेंगे और यहाँ पे हल्क के बाल होने वाले हैं और ये हल्क का बाहर वाला एरिया बना दिया। और let's go, आप देख सकते हो हल्क का फेस बाहर बाहर से हमने बना दिया है। पहले बाकी की पूरी बॉडी बनाएंगे, फिर अंदर की डिटेलिंग करेंगे। और ये कोई नॉर्मल हल्क बिल्कुल नहीं होने वाला। जब आप देखोगे तब आपको पता चलेगा कि मैं किस चीज की बात कर रहा हूं। तो फटाफट से बनाएंगे इसके शोल्डर, फिर बनाएंगे इसके बड़े बड़े डोले शोले वाले हाथ। आपको तो पता ही है हल्क हमारा कितना ज्यादा पावरफुल है, तो ये उससे भी ज्यादा पावरफुल होने वाला है। तो सोचो कितना ज्यादा ये पावरफुल होगा। तो ये बन गया हमारा एक हाथ। अब हम यहाँ पर बनाएंगे दूसरा हाथ, पहले लेंगे शोल्डर और यहाँ पर इसका दूसरा हाथ भी बना देंगे। तो फटाफट से इधर अपन दो अंगुलियां और दे देते हैं और आप देख सकते हो हमारा दूसरा हाथ भी डन हो चुका है। इसको थोड़ा सा फिक्स करना पड़ेगा, इसको वापस से बनाएंगे और ये डन। तो गाइस अभी आप देख सकते हो इसके हाथ यहाँ पर बन चुके हैं और यहाँ पर इसकी बॉडी बनने वाली है। तो फटाफट से इसकी बॉडी बना देते हैं। यहाँ पर ऐसे बॉडी बनाएंगे और इस साइड से भी इसकी बॉडी बनेगी और आप देख सकते हो इसकी बॉडी भी यहाँ पर बन चुकी है। और गाइस ये बहुत ही ज्यादा अलग तरह का हल्क होने वाला है। अलग कैसे होगा वो भी आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसके हम पैर बनाने वाले हैं। यहाँ पर बन गए इसके पैर और इस साइड के भी पैर बना देते हैं। आप देख सकते हो दोनों पैर हमने यहाँ पर बना दिए और इनके पैरों को भी फटाफट से कंप्लीट कर देते हैं ताकि ये बहुत ही खतरनाक लगे।
इसके बड़े बड़े नाखून भी है पैरों पर, तो ये भी लगा देते हैं अपन यहाँ पे, इस वाले में भी लगा देंगे। और मैं बोल रहा था ना कि बहुत ही अलग होने वाला है, तो ये अलग ऐसे होने वाला है कि हम इसके दो नहीं चार चार हाथ बनाने वाले हैं। तो दो हाथ इसके यहाँ से भी निकलने वाले हैं। फटाफट से इनकी भी अंगुलियां बना देते हैं और आप देख सकते हो कितना ज्यादा अभी से लगने लग गया है। और फटाफट से इधर भी सेम टू सेम यही कर देंगे। Let's go. आप देख सकते हो इसके चार चार हाथ यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं, यहाँ पर अंगुलियां भी बन चुकी है। अब इनको फटाफट से कवर कर देते हैं, क्योंकि कलर के टाइम ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने वाले हैं। तो आप देख सकते हो चार हाथ यहाँ पर बन चुके हैं। अगर आप सोच रहे हो कि बस इतना सा बनने वाला है तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि हम इसके खतरनाक से विंग्स भी बनाने वाले हैं। तो फटाफट से बनाते हैं खतरनाक खतरनाक विंग्स जो कि हमारे इस हल्क को उड़वाने में मदद करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर विंग बन गया, अब यहाँ पर भी विंग बनाएंगे। फटाफट से विंग बना देते हैं खतरनाक से। और आप देख सकते हो मुझे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक अभी से ये लगने लग चुका है। कलर करने के बाद तो ये और भी खतरनाक लगेगा। अब फटाफट से बाकी की डिटेलिंग कर ली जाए। फटाफट से इसके टी शर्ट वी शर्ट अपन बना देते हैं यहाँ पर, ताकि ये बहुत ही अच्छी तरह हमारा हल्क लगने लग जाए, वरना तो ये नॉर्मल सा हल्क लगेगा। हमें और भी ज्यादा खतरनाक करने के लिए इसको कपड़े बनाने पड़ते हैं। तो फटाफट से लेके जाते हैं यहाँ पर इसका डिजाइन कर देते हैं ताकि ये बहुत ही कूल लगे। और आप देख सकते हो इसकी टी शर्ट लगभग हमने कंप्लीट कर दी है, बस इसको यहाँ पर लेके जाएंगे और ये ये भी डन हो चुका है। और गाइस अभी आप देख सकते हो ये सब का सब कंप्लीट हो गया। बस मैं यहाँ पर इसको स्पाइक्स देने वाला हूं, तो इसके हाथों पर हम स्पाइक्स भी लगाने वाले हैं ताकि ये बहुत ही ज्यादा कूल और बहुत ही ज्यादा खतरनाक बन जाए। तो दोनों जगह इधर स्पाइक दे दिए, इन दोनों हाथों में भी स्पाइक दे देंगे ताकि ये चारों हाथों में स्पाइक हो जाए। यहां पर भी स्पाइक दे दिया और डन। तो गाइस आप देख सकते हो ये बहुत ही खतरनाक लगने लग चुका है। अब इसके फटाफट से फेस को कंप्लीट करते हैं। हम बनाएंगे यहाँ पर हल्की खतरनाक खतरनाक आंखें। आपको पता है हल्की आंखें कितनी ज्यादा खतरनाक है, तो फटाफट से उनको यहाँ पर बनाते हैं। और यहाँ पर बनाएंगे हल्की नाक और यहाँ पर हल्का गुस्से वाला मुंह। हल्क हमेशा गुस्से में रहता है तो हम गुस्से वाला मुंह यहाँ पर बनाएंगे। और इसकी आंखों को भी यहाँ पर कंप्लीट कर देते हैं और इसके कान भी बना देते हैं। और गाइस सर हमारी ड्राइंग यहाँ पर लगभग कंप्लीट हो चुकी है, बस इसमें कलर करना बाकी है। तो फटाफट से इनके फेदर्स फेदर लगा देते हैं। इसके विंग्स में मैं थोड़े से फेदर लगाने वाला हूं ताकि ये बढ़िया सा उड़ने लग जाए और दिखने भी लग जाए। और ये डन। चलो फटाफट से इसके अंदर कलर करना शुरू करते हैं। सबसे पहले लेंगे हम ग्रीन कलर जो कि हल्का कलर होता है, और हम करने वाले लाइट ग्रीन कलर। फटाफट से लाइट ग्रीन कलर इसके हाथों में और इसके पैरों में कर देते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो ग्रीन कलर बस इतना ही होने वाला है। अब इसके बाद होने वाला है सबसे मेन कलर जो कि होने वाला है पर्पल। तो फटाफट से पर्पल कलर लेते हैं, इसके हाथों को पर्पल कलर करते हैं सबसे पहले, इसके पैरों को पर्पल कलर करते हैं। और ये जो स्ट्रिप्स है ना इसके अंदर भी हम पर्पल कलर करने वाले हैं। और इन वाली स्ट्रिप्स में हम करेंगे एक और डार्क कलर जो कि होने वाला है ये।
तो फटाफट से ये सारे की सारी स्ट्रिप कर देते हैं। वैसे मेरे को पर्पल ज्यादा अच्छा लगता है, तो एक काम करते हैं इनमें भी पर्पल कर देते हैं। तो गाइस फटाफट से कमेंट करके बताओ कैसा लगने लग गया है। मुझे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है ये। और मुझे इसकी चेस्ट भी तो बनानी है, मतलब छप्पन इंच की छाती होनी चाहिए, तो इसको भी फटाफट से यहाँ पर कर देंगे। और थोड़े बहुत एब्स भी यहाँ पर अपन इसको दे सकते हैं। तो लेट्स गो फटाफट से कर देते हैं कि यार ये जगह खाली खाली लग रही है, तो खाली जगह को भर देना चाहिए। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मुझे तो बहुत ही खतरनाक लगने चुका है। अब इसके बालों में कलर करेंगे और इसकी आंखों में हम करेंगे लाल और डार्क ग्रीन कलर, बहुत ही खतरनाक लग रही है। और इसकी होठों में भी डार्क ग्रीन कलर कर देते हैं और इसके सारे स्पाइक्स के अंदर भी। तो आप देख सकते हो ये सब का सब हमने कर दिया है डार्क ग्रीन। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमारा हल्क खतरनाक सा लगने लग चुका है। अब इसके विंग्स में हम एक लाइट कलर करने वाले हैं और मैं सोच रहा हूं इनको डार्क करने का। लेट्स गो, हमारा हल्क यहाँ पर बन चुका है, चार चार हाथ वाला, वो भी दो दो विंग्स के साथ। और हमारा हल्क पूरा कंप्लीट हो चुका है। बस हमें इसकी पावर बढ़ानी है और आपको तो पता ही है हम पावर कैसे बढ़ाते हैं। पावर इंटू टेन नहीं, हंड्रेड नहीं, थाउजेंड नहीं, ten thousand. Power into ten thousand हमने कर दिए। और ये ड्राइंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने, नाम तो आपको पता ही होगा। तो गाइस आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और मैं कितना ज्यादा खतरनाक लग रहा हूं। मैंने जैसा सोचा था ये वैसा का वैसा बन चुका है। हमारा खतरनाक सा चार हाथ और दो विंग्स वाला हल्क। चलो फटाफट से उड़ के चलते हैं और उस हल्क को खत्म करते हैं जिसने पूरे लॉस सैंटोस की हालत खराब कर रखी है। हल्क ज़ॉम्बी के बॉस, आ रहा हूं मैं। हल्क के बॉस, अब तू नहीं बचने वाला, मैं आ चुका हूं तुझे खत्म करने।
मैंने पूरे के पूरे लॉस सैंटोस को हल्क में कन्वर्ट कर दिया है। अब मैं उन सब पर राज करने वाला हूँ। मुझे कोई नहीं रोक सकता और तेरे जैसा कबूतर भी नहीं।
अबे मुझे कबूतर बोला? कौन से कबूतर के चार चार हाथ होते हैं? कौन से कबूतर मस्कुलर होता है? कौन से कबूतर के हाथ पर स्पाइक्स होते हैं? मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला।
मेरी बात सुनो, अगर मैंने तुम्हें हरा दिया तो तुम्हें मेरा नौकर बनना पड़ेगा।
और अगर मैंने तुझे हरा दिया तो तुझे पूरे के पूरे लॉस सैंटोस को पहले जैसा करके इस प्लेनेट से जाना पड़ेगा।
Okay deal done.
हाँ तो फिर डील। तो आजा फिर देखते हैं कौन है पावरफुल।
मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला, ये ले कबूतर।
एक तो मुझे कबूतर कबूतर बोलना बंद कर, मैं कोई कबूतर नहीं हूँ। ये कबूतर आज तुझे बहुत मारने वाला है। तो सर इस हल्क को तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। इसने पूरे लॉस सैंटोस में बहुत ही ज्यादा तबाही मचा ली। पूरे लॉस सैंटोस को इसने लगभग हल्क में कन्वर्ट कर दिया है। सब के सब हल्क ज़ॉम्बीज बन के घूम रहे हैं, इसलिए मुझे इसको खत्म करना ही पड़ेगा और उसके लिए मुझे आपकी मदद की जरूरत है। जो भी बोलो ये स्ट्रॉन्ग तो है ही, इससे लड़ना बहुत ही मुश्किल होने वाला है, पर ये मुश्किल नहीं होगा अगर आप जाके सभी सभी वीडियो को लाइक करोगे और कमेंट में लिखोगे गुड लक franklin, क्योंकि आपके गुड लक से मैं इसको आसानी से हरा सकता हूं। तो फटाफट से कमेंट कर दो गुड लक franklin, जब तक मैं इसकी सारी हड्डियां तोड़ने वाला हूं। इधर साले निकल यहां से।
मेरी बात सुनो, जीत के तो मैं ही रहूँगा और तुम्हें मेरा नौकर बनना पड़ेगा।
नौकर तो मैं नहीं बनने वाला और मैं तुझे इस प्लेनेट से भी बाहर फेंक के रहूँगा ऐसे। तो काइजर फटाफट से इस हल्क के बच्चे को खत्म करते हैं ताकि हम इसको प्लेनेट से बाहर फेंक के पूरे लॉस सेंटोस को वापस पहले जैसा कर पाए। मैं इसको नहीं छोड़ने वाला।
रुक जाओ, रुक जाओ, मेरी बात सुनो।
तेरी तो इधर आ। तो काइजर अभी मैंने इसको पकड़ लिया है।
मैं हार मानता हूँ, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। हम साथ में मिलकर लॉस सेंटोस पे राज करेंगे।
मुझे लॉस सेंटोस पर राज करने का कोई शौक नहीं है, पर मैं तुझे इस प्लेनेट से बाहर ज़रूर फेंकने वाला हूँ। इसने हार तो मान ली, पर मैं इसे फिर भी पूरे के पूरे स्पेस में लेके जाके फेंक के आऊँगा। ये निकल यहाँ से, इसको फेंकेंगे फिर वापस से पकड़ लेंगे। तो इसको मैंने पकड़ लिया है, इसको लॉस सेंटोस से क्या पूरी अर्थ से बाहर फेंकना है, इसलिए तीन चार दिन तो लग ही जाएँगे। तो मैं जा रहा हूँ स्पेस में, आप भी यार फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो अच्छी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं चलेगी वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। और गाइस इंस्टा पर डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वापस जाके ज्वाइन फॉलो कर लेना, वहाँ बैठ के मस्त मस्त बातें करेंगे और जैसे ही स्पेस में पहुँच जाएगा मैं आपको इंस्टाग्राम पर बता दूँगा। तो गाइस हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।